नमस्कार जैंग, पूर सेनिकों के लिए कुछ important vacancies आये हुए हैं, जिसमें की government vacancies हैं और कुछ direct vacancies भी हैं, तो चलिए discuss कर लेते हैं, एक एक करके और पूरे discuss कर लेते हैं, क्या-क्या vacancies आये हुए हैं, तो start करेंगे government vacancies से, सबसे पहला जो है वो आया है राजस्तान cooperative board से, post का नाम है banking assistant, salary इसमें ठीक-टाक है, 17,000 से 80,000 के बीच में salary रहेगा, job location राजस्तान का रहेगा, total इसमें vacancy है, 635, जिसमें की पूर सेनिकों के लिए इसमें reserve vacancy है, 26, last date to apply है, 17th of November 2013, अब इसमें qualification कैच चाहिए, graduation चाहिए, और defense graduate भी हैं, तो इसके लिए certificate इसमें valid है, next जो vacancy है, government vacancy, वो है compounder का post है, और यह आया है, highway department, राजस्तान के तरफ से, अब इसमें जो salary है, ठीक-ठाक salary है, 56,000 से 1,77,500 के बीच में इसमें salary रहेगा, बहुत handsome salary है, job location राजस्तान का ही रहेगा, number of vacancies इसमें है, total जो number of vacancies है, वो है 947, एक सर्विसमेन के लिए जो reserve post sales में, वो है 107, यह एक सो साथ इसमें vacancy है, online इसमें application होगा, qualification चाहिए, डिप्लोमा इन आयरवेद या B.A.C. इन आयरवेद, अगर यह है तो एक सर्विसमेन इसमें apply कर सकते हैं, उसके बाद next detail करते हैं, discuss कर लेते हैं हम लोग, वो है animal attendant राजस्तान स्टाफ सेलेक्शन बोर्ड, यह भी government vacancy है, अब इसमें जो salary रहेगा, 18,000 से 56,900 की बीच में रहेगा, job location राजस्तान का रहेगा, total number of vacancies इसमें 5934 है, यानि 5934, एक सर्विसमेन के लिए 741 vacancy है, qualification इसमें secondary education qualify होना चाहिए, पास होना चाहिए, job location इसमें राजस्तान गई है, उसके बाद जो next vacancy है, फोर्थ नमर का vacancy वो है, परिदवाड district court के अब इसमें job location हरियाना कर रहेगा, 16,900 से 53,500 पर मत इसमें salary रहेगा, total number of vacancies इसमें 55 है, जिसमें की पूर्व सैनिकों के लिए इसमें 5 vacancy है, online इसमें apply होगा, qualification चाहिए 10th pass, application fee इसमें पूर्व सैनिकों लिए नहीं है, अचाहिए इसमें अगर post-wise vacancy देखें तो process server के लिए एक vacancy है, tune के लिए 4 vacancy, उसके बाद जो 5th नमर का government vacancy है, वो आया है, असम राइफल से, इसमें post जो है, वो है, drop man, plumber, lineman, field trade, electrical and mechanic surveyor, ITI, और religious teacher का, total number of vacancy 161 है, जिसमें की पूर्व सैनिकों के लिए 16 vacancy है, online इसके लिए application है, apply हो रहा है, और इसका last date है, 19th of November 2020, 23, application fee, all over India से, पूर सैनिक इसके लिए application apply कर पाएंगे, अच्छा, जितने हम ये government jobs को हम discuss किये, उसका application link और notification link आपको description box मिल जागा, क्रिपया करके apply करने से पहले है, पूरे notification को अच्छे से पढ़ ले, उसके बाद online apply करे है, अब हम discuss कर लेते हैं, कुछ direct jobs की, इसमें कोई application fee की नहीं है, परना ही कोई exam देना है, ये call करके join कर सकते हैं, interview based job है ये सब, अब direct jobs की, को discuss करते हैं, सबसे पहला आया है, six jesios का requirement है, university है, इसमें जो post है, वो है university administration officer, अब इसमें requirement क्या है, jesio होना चाहिए, उसके बाद, या तो अंग्रेजी का ग्यान हो, या वहाँ का local language कर्नड का ग्यान हो, ये दोनों में से कोई ग्यान होना चाहिए, बोलने और लिखने आना चाहिए, इसके बाद height जो है, वो है, six feet, कम से कम six feet height हो, salary इसमें ठिक ठाक है, 40,000 से 50,000 के बीच र university, बैंगलोर, उसके बाद, इसमें जाने, अगर पूर सानिक, jesio हो, इसमें जाना चाहते हैं, तो इस number, contact number सांदे दिख रहा है, stream के उपर, वहाँ से बात करके, ज्यादा information प्राप्ट कर सकते हैं, और वहाँ interview के लिए जा सकते हैं, interview based job है, वहाँ पहले interview होगा, उसके बा हो, अगर यह हैं, तो उनके लिए है, job location डेली और बैंगलोर दोनों का है, डेली के लिए दो है, और बैंगलोर के लिए दो, यानि दो, two in each location, height इसमें जो minimum height चाहिए, वो है, वो चाहिए, 175 cm, अब यहाँ salary, ठीक टाक है, बड़िया salary है, 65,000 से 70,000, बीच का salary जाहेगा, इस contact number है, अगर energy काटे हुए, या पैरा एक सर्विसमेन है, तो इस contact number पे, contact करके इस post के लिए बात कर सकते हैं, join कर सकते हैं, उसके बाद discuss करते हैं, next vacancy का, यह 10 एक सर्विसमेन चाहिए, और इसमें height भी mention है, पांस पूर दस इन चाहिए, 12 घंटे 30 दूनों की duty रहेगी, salary इसम में प्रावधान है, यानि available है, job location है, sector 5, IMT, Manessar, गुर्गाओं, हरियाना का, contact numbers आपको यहां पर 3 contact numbers दिये हुए है, contact अगर इस location में job करना चाहते हैं, पूर सानिक, हरियाना के हो, या All India के भी हो, तो इसमें बात कर सकते हैं, उसके बाद next vacancy है, vacancy for a serviceman, gunman in HURL, वरोनी, यह बरोनी बिहार में है, और यहां total जो vacancy है, gunman के लिए, वो है, दो, और इसमें जो salary रहेगा, वो 26,000 प्लस EF रहेगा, All India valid license चाहिए, उसके बाद 8 घंटे 26 दिनों की यहां duty है, as per DJR norms, लेकिन यहां पे एक है, यहां पे कोई accommodation और food का कोई ब्यवस्था नहीं है, तो यह पूर्शानिकों को खुद से arrange करना होगा, इस location में अगर पूर्शानिक जाना चाहते हैं, तो contact number 7 ने दिख रहा है, वहां से contactor के ज़्यदा जनकारी फ्रात कर सकते हैं, केवाल gunman के लिए vacancy है, अब हम discuss करे हैं कुछ DGR security agencies का, जो की आज पर आप लोगों के comments का अनुसार थ पूर्णा लोकेशन के लिए इसको आप वीडियो को pause कर लें, और यहां पर जो email ID यहां आप दिख रहा है, यहां पर mail करके inquiry कर सकते हैं, यहां खुद भी जो address दिख रहा है, वहां पर जाके, वहां पर inquiry करके, आप जानकारी प्रात कर सकते हैं, vacancy से related, उसके बाद और एक ह जो की दूसरा agency है, पूना का, यहां पर भी same email address दिया हुआ है, उसके बाद आपको office का भी address दिया हुआ है, यहां से जाके पूरसानिक inquiry कर सकते हैं, उसके बाद next है, गुरुग्राम हर्याना के लिए, तो यहां भी पूरसानिक जाके inquiry कर सकते हैं, इसके अलावा, email भी दिय दिया हुआ है, और telephone number landline दिया हुआ है, वहां से inquiry कर सकते हैं, उसके बाद next है, गुरुगाओं लोकेशन का, गुरुगाओं वाला location में भी DGR security agency अगर पूरसानिक हैं, वहां का comment भी आ रहा था, तो इसमें contact करके, यहां इस address पे जाके, वहां पे inquiry कर सकते हैं, और job का सब्रेण कर लेंगे, तो वहां पे जो भी हम वीडियो अप्लोड करते हैं, या जो भी हम वहां पे अपना डालते हैं, वेल फेयर अपडेट्स या वाकी जो भी job अपडेट्स है या जितने भी latest news हैं, वो catal탁 करते हैं, वीडियो पे नहीं हो पाया तो, वहां टेलिग्रायम चैनल के आपको मिल जागा वहां से आप कि उसको जॉइन कर सकते हैं और इसे लाब उठा सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैवार